अगर आपका निचला पेट यानि कि जो नाभी के नीचे वाला हिस्सा होता है ये अगर निकला हुआ है या ये इसके नाभी के काफी लूस पड़ गई है ऐसे डीली रहती है तो इसके लिए आज जुम आपको प्राक्टिस बताऊंगी अगर आप इनको डेली बेसिस पे करते हैं तो 100% आपको इससे फायदा होगा एक राउंड आप इसका मेरे साथ सात्मी कीजिए खाना खाने के तुरंतवाद आपको इस प्राक्टिस नहीं करना है दो से धाई घंटे के बाद आप किसी भी वक्ट चाहे सुबह सुबह खाली पेट कर लो ब्रिकफस्ट के दो घंट सकते हैं एक राउंड आप मेरा साथ में कीजिए जैसे जैसे इसको फायदा होगा और पहले ही बार से इस जगहा पे आपको असर भी दिखना शिरू हो जाएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्र तो फर्स्ट एक्ससाइज करने के लिए आप इस तरह से लेट जाएए अगर आप बेड़ पर बैठी हुए ना तो बेड़ भी बैठके आप इस प्रक्टिस को मेरे साथ में कर लीजिये इस तरह से लेट जाएंगे ऐसे ठीक है धीर इसे अपने पैर को इस तरह से उपर उठा आपको इस तरह से आपकी जांगों पर रखना है और हल्का सागय की तरफ प्रेस कर देंगे ऐसे जितना आगे तक आपको पैरों को लेके जाना है अगर आप यहां तक लेके गए और आपको कमर में दर्द होने लगा तो आप रुख जाईए अगर आपको सिर्फ यहां पर बह दवाब महसूस होगा और फिर जब इसको आगे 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 ऐसे इस तरह से सीधा कर देंगे तो आपको यहां पर नीचे की तरफ भी दवाब महसूस होगा और अगर आप इस तरह से अभी यहां पर छुएंगे न तो आप देखोंगे बिलकुल एकदम टाइट हो कर पा रहे हैं कोई बात नहीं जितने आप कर पा रहे हो इतने कर पा रहे हो इतने पे रहो आगे लेके जा पा रहे हो तो आगे पे रहो वहाँ पर जाकर हमें सिर्फ पांच काउंट के लिए होल्ड करना है ठीक है चलिए हातों को रखिए लंबा सांस वरिए पहले अफिर धी 3, 4, 5, and then back. आप देखोगे सर्फ 5 काउन करने से ही यह पूरा इसकिन आपकी टाइट हो गयोगी, पेट इगदम टाइट हो गया होगा. अगर आपको भी टाइटनेस फील हुई है, यहाँ पे बहुत जबरदस्ता प्रेशर फील हुआ है, तो कॉमेंट शेक्षिन में अभी एस लिख दीजिए. तब तक मैं आपको नेक्स एक साइस प्लेन करती हूँ. नेक्स एक साइस करने के लिए आपको दोनों पेरों को इस तरह से उपर उठाना है ये. बिल्कुल सीधा कर दीजे पेरों को, अपने हाथों का सहारा लीजिए इस तरह से, गुटने सीधी कीजिए, और पैर के मूठे उपर की तरफ खीज लीजिए इस तरह से. अगर आपसे 2 पैर साथ उपर नहीं हो रहे हैं तो आराम आराम से 1 पैर को लगा दीजिए इस तरह से मतलब दिवार के सहारे से आप पैरों को उपर कर लिजिए और इस तरह से आपको यहां पर लेटना है और धीर सी सपोर्ट छोड़िए और दोनों हातों को पीछे ले जाईए इस तरह से ये पैर क्यां उठे उपर की तरफ कीचिए और हातों को पूरा पीछे की तरफ यहाँ पे और बस यहीं पे आप पाँच काउंट होल्ड कीजिए अब धीरे से अपने हातों को आगे ले के आओ और यहाँ पे पाँच छूके देखो यह देखो पूरा इसकी यहाँ पे टाइट हो गई पूरा आपका कोर एडिया इंगेज हो रहा है तो यह भी आपके यहाँ के फैट को भी रिडियूस करता है और जिन लोगों को इन डिजिशन का प्रॉब्लम है पेट साफ नहीं होता खाना हजम नहीं होता हमीशे दकारे आती रहती हैं उनके लिए भी प्राक्टिस बहुत जादा फायदे बनने हैं तो यह हमारी दो प्र अब देख लेते हैं हमारे थर्ड प्राक्टिस इसके लिए अगेन पैरों को इस तरह से उपर उठाएंगे ध्यान लखना आपका ये एंगल और ये एंगल दोनों 90 डिग्री बनने चाहिए तो इस तरह से इसको यहाँ पर फिक्स कर लिजिए अब आप चाहें तो अपने हा और अब पहले एक लंबा सांस भरेंगे और फिर धीरे धीरे मुझ से सांस छोड़ते हुए इस तरह से हाथों को पीछे लेके जाएंगे और यहाँ पर आके यानि कि नीचे से कम से कम 30 से 40 डिग्री उपर आपको यहाँ आधे में आके रुख जाना है और यहीं पर 5 काउंट के लिए होल्ड करना है 1, 2, 3, 4, and 5 और फिर धीर इस तरह से ऐसे बापस और धीर इसे पैरों को नीचे रख लीजिए अभी मैं आपको सारी एक्साइस का से एक एक राउन बता रहे हूं 5-5 काउंट के लिए ठीक है यह आपको कम से कम 3-3 बार करने हैं जिसे यह पांच के लिए होल गया फिर से इसको दो बार आपको सेम रिपीट करना है तो यह प्राक्टिस हो गई अब देखते है हमारी नेक्स प्राक्टिस और धीर इसे पैरों को पीछे की तरफ ले जाईए ऐसे एके करके दोनों पैर पीछे और धीर इसे हिप्स को नीचे कर दीजिए एकदम सामने पूरी बाड़ी को एक सीध में रखेंगे ऐसे ठीक है नॉर्मल ब्रीट करेंगे जब आप इस पोजिशन में आएंगे तो आप देखेंगे आपका पेट बिलकुल टाइट हो गया है लेकिन आपको इस पोजिशन में होल नहीं करना बलकि आपको मुमेंट करना है इस तरह से यह यहाँ पे आगए अब थूड़ा सा लेफ्ट थूड़ा सा राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट और राइट ठीक है सामने देखना है कंधे बिलकुल आपके कंधों के नीचे रहेंगी तो इसके भी आपको कम से कम 20 मुमेंट करने है शुरू में दस करो फिर धीरे धीरे जो है इसके रेपेटिस्शन को आप बढ़ा लो तो इस तरीके से अगर आप यह भूमेंट जो भी मैंने आपको बताया है, चार भूमेंट अगर आप इनको as it is करते हैं हर किसी के कम से कम तीन तीन रेपेटिशन करते हैं और इतना ही देर के लिए करते हैं जितना मैंने बताया है तो 100% आपको फायदा होगा कौन से एक साइज आपको सबसे अच्छी लगी आपको सबसे आपने की या नहीं की विज़े कमेंट सेक्षन में जरूर बताना और आपके स्टॉप फायदा वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आप कमेंट सेक्षन में लिख सकते हैं अपने ध्यान लखिए खुश रहिए फिट रहिए थांक यू